Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं syed सौबान। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने धोखाधड़ी के बारे में आरबीआई बैंक को बताने में देरी करने के लिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक जो है उस पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इसका सही जवाब ऑप्शन बी दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के ऊपर आरबीआई के तरफ से। तो आपको ये बता दें दोस्तों कि ये जुर्माना जो है वो दो करोड़ रुपए का है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक जो कि आर्थिक जुर्माना reserve bank of India direction 2016 के जो कुछ निर्देश थे उनका पालन नहीं करने के चलते लगाया गया है। केंद्रीय बैंक ने एक बयान में ये भी कहा कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को धोखाधड़ी के बारे में बताने में देरी के लिए ये जुर्माना लगाया गया है और इसका पता 31 मार्च 2018 और 31 मार्च 2019 को बैंक के सांविधिक निरीक्षण के दौरान पता चला। तो ये दो करोड़ रुपए का जुर्माना है जो कि लगाया गया आरबीआई की तरफ से स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के ऊपर। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही जवाब जयंत खोबरागड़े। इनको जो है जकार्ता में आसियान सचिवालय का अगला जो है राजदूत भारत का चुना गया है, नियुक्त किया गया है। तो ये आपको बता दें दोस्तों कि विदेश मंत्रालय के एक बयान जारी किया और उसके अनुसार ये बताया गया कि जयंत खोबरागड़े अभी मुख्यालय में संयुक्त सचिव के रूप में कार्यरत हैं और उन्हें जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। बयान में यह भी कहा गया कि जो खोबरागड़े हैं वो उन्नीस सौ पंचानबे, नाइनटीन नाइन्टी फाइव बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप सभी दोस्तों के लिए।
हमारी वेबसाइट JagranJosh dot com पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं।
जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
निम्न में से किस बॉलीवुड अभिनेता के नाम पर दक्षिणी दिल्ली में जो एक एंड्रयूज गंज है उसमें एक सड़क का नामकरण किया जाएगा? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी सुशांत सिंह राजपूत। तो दोस्तों आपको बता दें कि सुशांत सिंह राजपूत ने जो है अब हमारे बीच में नहीं है, लेकिन दक्षिणी दिल्ली का जो एंड्रयूज गंज इलाका है वहाँ पर एक सड़क है, उसका जल्द ही नाम जो है दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के नाम पर रखा जाएगा और इलाके के नगर निकाय से इससे संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। और ये खबर जो है सुशांत सिंह का अभी हाल ही में पैंतीसवां जन्मदिन था और उस, उस समय ये बात सामने आई और पिछले साल 14 जून को मुंबई के बांद्रा में अपने घर में सुशांत सिंह जो है मृत पाए गए थे। और दक्षिणी दिल्ली नगर निगम यानी कि एनडीएमसी के में कांग्रेस पार्षद जो हैं अभिषेक दत्त ने सितंबर 2020 में सड़क का नाम अभिनेता के नाम पर रखने का प्रस्ताव रखा था। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय तथा किस संस्था ने जो है प्राकृतिक आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका सही जवाब डीआरडीओ ऑप्शन ए सही जवाब है। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय साथ ही साथ जो डीआरडीओ है जिसे आप समझते हैं रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के रूप में, उसने प्राकृतिक आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। अब समझौते के मुताबिक आपको बता दें कि डीआरडीओ और सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय भूखतरा प्रबंधन से संबंधित पारस्परिक लाभ के विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग करेंगे और डीआरडीओ भारत की जो रक्षा से जुड़े हुए अनुसंधान कार्यों के लिए देश की अग्रणी संस्था है, इसके बारे में आप सभी जानते ही हैं भलीभांति। और ये संगठन भारतीय रक्षा मंत्रालय की एक आनुषांगिक इकाई के रूप में काम करता है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल है, आपको बताना यह है कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, जिसे कहते हैं मनरेगा, उसके तहत कार्य दिवसों पर की जो संख्या है उसको मौजूदा 100 दिनों जो है से बढ़ाकर उसको कितना 150 दिन करने की जो घोषणा है वो किस राज्य सरकार के द्वारा की गई? इसका सही जवाब है उत्तराखंड। तो ये आपको मालूम होगा दोस्तों कि जो मनरेगा है उसके लिए 100 दिन की जो गारंटीड आपको मजदूरी होती थी उसका काम आपको दिया जाता था, लेकिन अब उत्तराखंड सरकार ने महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत जो कार्य के दिन होंगी उनकी संख्या को बढ़ाया है और डेढ़ सौ दिन कर दिया है, उसकी घोषणा कर दी है। तो मनरेगा के तहत जो है कार्य दिवसों में वृद्धि की एक घोषणा जो उत्तर उत्तराखंड माफ़ कीजिएगा वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, उन्होंने की थी। और मनरेगा कार्य दिवसों को बढ़ाने में आने वाली जो लागत का जो वहाँ पर उत्तराखंड सरकार के द्वारा ही किया जाएगा वो लागत जो भी होगी। और मनरेगा वर्ष 2005 में पारित किया गया था। मनरेगा का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में जो आजीविका है उसको सुरक्षा प्रदान करने का है और अभी तक सौ दिनों का रोजगार प्रदान करना ये है इसमें इस अधिनियम में। लेकिन अब जो है उत्तराखंड की सरकार जो है डेढ़ सौ दिन के लिए इसको बढ़ा रही है, सौ से डेढ़ सौ दिन कर दिया गया है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अडानी समूह ने हाल ही में कितने हवाई अड्डों के विकास, संचालन और प्रबंधन के लिए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के साथ एक रियायत समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऐसे तीन समझौते हैं, इसका सही जवाब है तीन जो समझौते हैं उस पर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो अडानी समूह ने हाल ही में ये तीन हवाई अड्डों के विकास, संचालन और प्रबंधन, यानी कि जो एयरपोर्ट्स होते हैं वहाँ की जो विकास है, उसका संचालन है, उसका प्रबंधन है, वो अडानी समूह जो है वही करेगा। अभी हाल ही में आपको ध्यान होगा कि जो लखनऊ का एयरपोर्ट है वो भी अडानी के पास है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि एक विमानपत्तन प्राधिकरण के साथ जो है एक रियायत समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं और ये जिन तीन हवाई अड्डों के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं उसमें गुवाहाटी, जयपुर और तिरुवनंतपुरम भी शामिल किए गए हैं। इस रियायत समझौते के अनुसार गौतम अडानी के नेतृत्व वाले अडानी समूह को जो है छः महीने के भीतर हवाई अड्डों का जो नियंत्रण है वो प्राप्त करना होगा। ये समूह अब अगले पचास वर्षों के लिए हवाई अड्डों का विकास, प्रबंधन और संचालन करेगा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो सवाल यह है कि निम्न में से किस राज्य सरकार ने बागवानी विकास मिशन की घोषणा करी है? इसका सही जवाब ऑप्शन ए गुजरात। तो गुजरात की जो मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी जी, और वहाँ में वहाँ पर जो है बागवानी विकास मिशन की घोषणा की गई है उनके द्वारा, और इसे बगायत विकास मिशन भी कहा जा रहा है। इस मिशन का जो उद्देश्य है, मुख्य उद्देश्य ये है कि बागवानी और औषधीय खेती में शामिल किसान जो हैं उनकी आय को और ज़्यादा बढ़ाया जाए और दोगुना किया जाए। और इस मिशन के तहत जो है औषधीय और बागवानी फसलों की जो खेती है उसके लिए गुजरात राज्य सरकार की बेकार पड़ी जो भूमि है उसको तीस साल के लिए पट्टे पर प्रदान किया जाएगा। अब दोस्तों उस सवाल की तरफ जिसका जवाब आप से हमने पिछले वीडियो में पूछा था। सवाल था ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में चौथा स्थान, फोर्थ रैंक किसको मिला है? तो उसका सही जवाब भारत है। भारत को चौथी रैंक प्राप्त हुई है। तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में देशों को जो उनकी संभावित सैन्य ताकत होती है उसके आधार पर रैंक किया जाता है। तो इस सूचकांक में भारत को चौथा स्थान प्राप्त किया मिला है। और ये आपको बता दें कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 138 देशों को रैंक उसमें किया गया था। इन देशों का मूल्यांकन लंबे समय तक आक्रामक और रक्षात्मक सैन्य अभियानों के आधार पर किया गया है और अमेरिका 904 अटैक हेलीकॉप्टर और 11 एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ सूचकांक में सबसे ऊपर है। बढ़ते हैं अब उस सवाल की तरफ जिसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। सवाल है कि निम्न में से किस ट्रेन का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है? अभी आपको याद होगा हाल ही में जो है 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो जयंती है उसको जो है ये डिसाइड किया गया कि अब उसे पराक्रम दिवस के रूप में अब से मनाया जाएगा। तो 23 जनवरी 2021 से जो है इसकी शुरुआत हुई है। लेकिन साथ साथ ये भी काम हुआ है कि एक ट्रेन का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस किया गया है। आपको हमें जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। आपके ऑप्शंस हैं पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, हावड़ा कालका मेल, विक्रमशिला एक्सप्रेस या फिर मैसूर सोलापुर गोल गुंबज एक्सप्रेस। अब अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें JagranJosh डॉट कॉम।